असलाम अलेक्टुटूर्स कैसे आप ठीक है आज तो हमारा लेक्चर है बिस्मेस सैनांस का इसेट मानेजमेंट रिजुब आपको बता है हमें फानेक्शल स्टेक्मेंट का अनलेसिस के ऊपर आज कमरा तुछ आपको स्टार्ट हुआ हुआ है इसमें सबसे पहले हमने लिक्टिटी रेशियो के बारे में बढ़ा था कल जो लास्ट आपको अपने इस तरह किसे मैनेज करें कि इनका जो प्रॉफित होता है वो ज्यादा से ज्यादा आए आपने उसको त्रिकेकार को पढ़ना है इसके अंदर कौन मों से ऐसी एसेट मैनेजमेंट रेशियो में यूज होती है उनको भी अपने इसके करना है अपने एसेट को effectively मैनेज करती है तो उस्पूरे सेट आप रेशियो को हम क्या नाम देते हैं आपकी रेशियो का टिक है तो उसमें लिखा वाए कि आपकी पर स्राइट मैनेजमेंट रेशियो में जूए इस नहीं है इस रेशिए जीए अंसर यह एवरी इस तो का आंसर देगी आपको उसमें उसलिके does the amount of each type of assets seem reasonably कि जो हमारे पास assets हैं क्या उनकी amount हमारे पास reasonable है क्या ज्यादा too much high too much low तो नहीं है according to किस quantity से हमने देखना है ज्यादा high है या ज्यादा low है उसके current और projected sales के उसको हमने comparison करना है आदया यादी इसके assets को compare किसे करना है हमने का Grunge Sales को और जो कसे उसके उसके साथ हमने Mansual के comparison करना है कि उसकी sales की according क्या जो उसके पास assets हैं उसके firm के अंदर क्या उनकी value ज्यादा high तो नहीं है या ज्यादा low तो नहीं है तो यह दोनों नुकसान दें ज्यादा high भी नहीं पर नहीं चाहिए ज्यादा low भी नहीं चाहिए इससे अपके profit पर असर होता है कि कि इसी तरह के सुचे को वें डीकॉयर assets कि आप यह assets का इक्वाइर करेंगे अलाइग अधर companies must obtain capital from banks and other sources अपको पता हम जो इसमें एक example allied firm products की example लेके दर रहें कि दूसी companies भी जाए दूसी funds भी यह allied firm भी होगी वो हमेशा अपने assets कहां से कहां से लेगी बैंक से लोन लेके भी कर सकती है और अमना capital किसी और तरी सोर्स से भी कर सकती है if a firm has too many assets कि अगर firm के पास बहुत ज्यादा assets है its cost of capital will be too high उसकी cost of capital क्या होगी बहुत ज्यादा high and its profit will be depressed और उसका profit जो होगा वो depressed होगा on the other hand दूसी दरब if the assets are too low profitable sales will be lost अगर उसकी assets बहुत ज्यादा काम है तो उसकी profit sales की profit होगी वो भी बहुत ज्यादा low हो जाएगे the asset management ratio describes in these sections are important इसलिए हम assets management ratio को describe करेंगे कि हमने discuss करना है अपने assets की management को कि हम अपने assets को कि स्रीके से manage करेंगे और हम अपने profit की स्रीके से increase कर सकते है तो उसमें सबसे पहले जो हमारी ratio अध्य हो है inventory turnover ratio turnover ratios are ratios where sales are divided by some assets इसमें क्या करेंगे कि sales को किसी asset पी डिपैट करेंगे है वो asset कौन सब्सक्राइब हो हमारी inventories हमारा stock ठीक है and as the name implies they show how many times the item is turned over term number अबलब कितनी दफ़ा वो sale हमारे पास से गोजर के गया है हमारे तक से sale हुआ है during the year एक सार के अंदर right side के आप उसकी definition वही लिखिये के divided sales into inventories that's the inventory turnover ratio is defined as sales divided by inventories कि हमने sales को divided किस पर करते हैं अपनी inventories पर हमें idea हो जाएगा कि हमारा stock है कितनी दफ़ा turn हुआ है turn over हुआ है एक साल के अंदर कि हमारा stock कितनी दफ़ा sale हुआ है कितनी दफ़ा order बार बार हुआना पड़ है तो हमारे पास question में इसकी formula है sales divided by inventories अब आपको पाते है अलाइट food प्रोडेक्ट की जो company थी फिर्म जी उपने comparison अपनी इंडस्ट्री के साथ करना था उन्होंने question में लिखा है कि इनका जो sales थी वो थी आपको पास dollar 3000 million आपको पाते है millions में था और यह country seems की dollar 615 million अगर हम इसको divide करते हैं तो हमारे पास वह answer आता है वह 4.9 times 4.9 times लेकि इंडस्ट्री की जो average आ रही है वह आ रही है 10.9 10.9 अब इंडस्ट्री की आप जा रही है 10.9 और हमारे पास रही है वह 4.9 आ रही है तो इसका मतलब क्या है कि हमारा turnover जो है वह बहुत ही low है यानि इंडस्ट्री जो है वह एक साल में 10 तफा अपने stock को save करती है लेकिन हम एक साल में 10 तफा 4.9 अप्रोक्सिमेटली 5 ताइम हम अपनी product यानि हम कह सकते हैं हमने 50% काम है तो इस चीज़ को हमने check करना है inventory turnover issue में As a rough approximation each item of a light inventory sold out and restocked and turned over 4.9 times per year तो हमने discuss कर लिया turnover is term that originated many years ago that old Yankee peddler यह basically उसमें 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 इसमें डिसकस करते हैं अब हमने basically इसकी आप देखें इसी paragraph में देखें जो next उसमें लिखाव है कि who would load up his wagon with goods क्या हमने goods अपनी wagon में लोड किया and go off to his mood to paddle his wear हमने उसको बेजने के लिए चल पड़े है the merchandise was called working capital and merchandise who goods को कहा जाते है उसको अने का यह working capital है because it was that what he actually sold कि उस merchandise को ही बेचेंगे को हमारे पास पैसे याएंगे or turned over to produce his profit कि अगर हम उस merchandise को sold करेंगे उसको turn करेंगे तब ही हमारे पास profit आएगा whereas his turnover was the number of trips he took each year उसका turnover क्या है कितनी दफ़ा वो trip लेता है कितनी दफ़ा को माल बेचने जाता है कितनी दफ़ा उस ही जम turnover करेंगे animal says divided by inventory equal turnover all trips per year trips per year भी all देंगे if he made 10 trips per year यानि वो 10 trips लेता है एक साल के अंदर stock 100 पैस और उसके पास stock कितना हो गए एक trip के अदर and made a gross profit of dollar 5 profit यानि वो एक पैन के पीछे कितना पांच डॉलर profit and करता है gross profit जो उसका gross profit annual क्या होगा 5000 अब इसी में आए more example देते है if he went faster अगर वो ज्यादा fast हो जाए and made 20 trips per year कि आप 10 की जाए वो 20 भी प्लेट per year his gross profit would be double वो भी double हो जाए other things held constant पांच रुपए वही रहेगा 100 वही रहेगा अलेकर 20 trip increase हो गए तो उसका profit भी क्या हो जाएगा double हो जाएगा 10,000 dollars इसका मतलब जितना ज्यादा आपकी inventory जितनी fast test आपकी turn over होगी उतना ही ज्यादा आपका profit भी increase होगा तो allied turnover का वो 4.9 है जो के much lower than the industry's average 10.9 तो इसका मतलब यह है के allied company जो है उसका inventory turnover ratio इतनी अच्छी नहीं है जिस वज़ए profit भी इतना अच्छा नहीं होगा ठीक होगा जी इसी तरीके से हमारे पास जब तक आप उसको sales नहीं करेंगे जब आप तक आप अपने inventory turnover को increase नहीं करेंगे तो आप अपने profit को increase नहीं कर सकते है इसके बास हमारे पास second and days sales outstanding अब days sales outstanding हमारे पास क्या है हम नहीं यह देखना है कि हमारा जो stock जो turn over A1 किटने दिनों बाद stock हमारा sales होता है कितने दिन आउट standing होते हैं कितने दिन बाद हमारे complete stock को बेचते हैं मतल्क एक वह 100 pen है अगर वह देखना है कितने दिनों में वह बेचते है एक दिन में, दस दिन में, पंदर हैं पछास दिन में, वह हमने days count करने हैं तो देज आउसे ऑष्ट इसाइडिसार एक इसकार्ज एफिलेक्षिंड कि आपि देटेए इसफिल प्रेसिवेड़ और अब्रेसिवेड़रा इसे एफिलेटेटव प्रेसिवेड़रेजुद कि हम अपने दिन में कितने दिन बाद आरे रिसी डिसी कर देड़ देड Day sales outstanding will represent the average length of time that the firm must wait after making a sales before receiving cash देखें हमें आपको cash receipt आपको sales करनी पड़ती हैं कि बाद में account receivable आपको पैसे देती हैं debtors इंगा मुदार कुंगा mostly मुदार के sale कर रहेती हैं Alive has 46 day sales outstanding, यानि Alive जब को 46 days outstanding, sale कर रहेती हैं, शालीज दिर पाथ पैसे मिलते हैं Well, above the 36 day industry, our industry की average क्या थी 36 day, तो इसको calculate कैसे देखें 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 आउस्टनी हो, receivables divided by average sales per day Receivables divided by average sales per day, अब receivables हमारे पास कुछने क्वेस्टन के given हैं कि 375 million dollars ठीक है थी, और average sales कि नहीं है थी, और average sales कि नहीं है, वो से रिखा हुए आपके पास 8.2192 dollar, अब average sales per day कैसे नहीं काले कि, total sales को number of days इना year पे डिवाइड करते हैं total sales divided by number of days इना year 365 पे, 360 पे आप डिवाइड करते हैं कि तो आपके पास average sales per day आपके हैं अगर हम इसके count करते हैं तो यह हमारे पास आजाते है 46 days और ऐसे तो आपके 36 days यानि इन्डुस्ट्री की जो average है, days is outstanding यो पर गो 36 days है लेकिं इन की जो average है वो 46 days है The DSO can also be evaluated by compelling it with the terms on which firms sell its goods. कि कितने terms को बेश थी हैं. For example, Alloyed says terms call for payment within 30 days. Alloyed कहे थी कि 30 दिन के अंदर हमने आपने payment करनी क्योंकि मैंने आपको चीजने पेची तो 30 दिन के अंदर हमने आपने payment करनी है. So the fact that 46 days is not 30 days. 46 days तो 30 दिन तो नहीं है लाएंगे. Our outstanding indicates that customers on the average are not paying their bills on the time. इसका मतलब क्या है? अगर आप एक नहींने का time देते हैं चीजों को बेजने के पाद पैसे रेसीब करने का और अगर आप तीज दिन के अंदर नहीं रिटन करें इसका मतलब आपको 46 days में रिटन करें. जब customer आपको in time payment नहीं करता तो इसका मतलब क्या होगा तो आपके पास cash receivables काम होंगे. This deprives the companies of funds that could be used to reduce bank loans or some other types of costly capital. आपका banks loan जो होगा, वो reduce हो जाएगा. Moreover, with a high average dia, it is likely that number of customers are paying very late. इसका मतलब यह भी है, कि ज्यादा दिल लेते हैं तो इसका मतलब बहुत late payment करते हैं. Those customers may will be financial trouble, कि हो सकता है कि customer financial trouble नहीं, जिसमाजा से आपको time payment नहीं कर पा रहे हैं. Therefore, if the trend in DS over the past few years has been rising, but the credit policy has not been changed, this would be the strong evidence that steps should be taken to expedite that collection of account receivable. लेकिन अगर उनने का यही policy आपकी काफी अर्स्ते से चलती रही, कि इसी तरीके से late receivable होते रहे, तो फिर आप लोगों को asset management को यह चाही होगा, आपकी company की management firm को management को चाही होगा, कि आपको account receivable की policy को change करें, उसको revise करें, कि जदद जद आपको receivable हो. जितनी जदी आपके पास receivables आएंगे आपके working capital इतनी ज़्यादा होगा, आपका पैसा नहीं को bound हो जाएगा, आपका पैसा जो आपको आजनी कल तो मिलने लेकर आपके लिए वो नहीं मिल रहा, ठीके जी, उसके अबाद third one is the fixed asset turnover ratio, fixed asset turnover ratio, fixed asset turnover ratio basically simple सी बात है कि हमने sales को divide कर दना अपने net fixed assets, तो हमें पता चल जाएगा कि हमारी fixed turnover asset ratio कितनी है, the fixed asset turnover ratio measures how effectively firms use its plant and equipment, fixed assets हमें पता चलता है, इस ratio से कि हमारा जो plant and equipment है, जो कि merchandise manufacture करने के use हो रहा है, वो कितना effectively use हो रहा है, कि जितनी ही जती हम sales कर रहे हैं, नहीं manufacturing करी जा रहा है, it is a ratio of sales to net fixed assets, sales divided by net fixed assets, यही sales को divided कर दने हैं, आपने net fixed assets लिए पर, आपके पास यह आजाता है, कि आपके पास sales को रहे हैं, आपके पास dollar to 3000 million, वो fixed assets एक dollar 1000 million, तो आपके पास यह आ जाता है 3.0, और लेकिन तो आपके पास 4 point, वो आपके पास था 2.1, आपके पास यह आपके पास था 2.8, और आपके पास यह आपके पास यह आपके पास 3.0, अब अलाइड ratio of 3.0 times is slightly above the 2.8 industry average, यहनि कि हमारा जो राइड की तो इसी ज्यादा है, 3.0 है और 2.8 है, indicating that it is using its fixed assets at least as intensively as other firms in industry, यानि यह indicate कर रहा है कि जो other firms आपके जिस तरीके से आपने fixed assets को इस्तमाल करें, तिक्रिवर उसी तरीके से यह की assets को इस्तमाल करें, उसके पास रिका है कि therefore, a light seems to have about the right amount of fixed assets relative to its sales, यानि कि इनकी जो sales, जो इनने fixed assets की पर amount खर्च की है, ना इतनी ज्यादा हाई ना इतनी ज्यादा लोग है, बिल्कुल मुनासिब, potential problems may arise when interpreting the fixed assets from our ratio, recall that fixed assets are shown on the balance sheet at their historical cost, अबको पता है fixed assets हम इतनी historical costs और मने defecation minus करने के बाद या हम उसको mention करते हैं, काके मैं पता चले कितनी assets की value रहेंगी recall that fixed assets are shown on the balance sheet at their historical cost, यानि less in depreciation, inflation has caused a value to many assets that were purchased in the past to be seriously understood, inflation की होता है तो पास्ट की उनने assets को दिता, उसको ब्रीपेंग कर थिये, therefore if we compared an old firm that had acquired many of its fixed assets years ago and low prices with a new company with a similar operation that had acquired its fixed assets on recently, we would probably find that old firm had a higher fixed assets revenue ratio, old firm के पास क्योंके higher revenue ratio कि उनने कमराइस करी ती हूत, की के ती? However, this would be the more reflective of when assets were acquired than the inefficiency on the part of the new firm, the accounting profession is trying to develop procedure for making financial statements, reflect current values rather than historical values, वो कोशी ही कर रहे होते हैं, कि historical values से पुशा ही किया, वो जो current values है उनने को शो किया जा सकते हैं, छिक हो किया जी? एक मिट पूंके जी, तो next हमारे पास जो रेशू है वो है total assets turnover ratio, total assets turnover ratio, total assets turnover ratio कैसे हो कि sales divided by total assets, यानि तो आपके पास sales हो कि उसको divide आफने करते हैं, total assets की पर आपके इस पास sales की आथी? 3000 billion, 3000 billion dollar, और total assets आपके पास आजाते हैं, 2000 billion dollar, अगर आपके इसको solve करते हैं, तो हमारे पास 1.5, और यह आपके पास 1.8, 1.8, ठीक हो किया? अब इसके क्या है? उसे लिए कि total assets turnover ratio is dividing sales by the total assets, the final asset management ratio है, total assets turnover ratio, महिए अजना turnover of all the firm's assets, जितने की firm's के assets होंगे, उसको हम क्या करेंगे? calculated by dividing by sales, यहीं sales को हमें total assets पे divide कर देना है, तो जैसे कि मैंने उसका 1.5 और उसका 1.8, अब allied ratio is somewhat below the industry average, यानि allied ratio जो है, वो industry average 1.8 है, उसे below है, indicating that it is not generating enough sales, यानि वो इतनी sales generate नहीं कर रही है, 1.8 times sales को generate कर रही है, यह 1.5, इसका मतलब यह अपने total assets से, इतनी ज्यादा sales को generate है, नहीं कर रही है, sales should be increased, some assets should be disposed, इसका मतलब क्या है, कि इनके पास fixed total assets की quantity ज्याद है, sales कम ने, cost ज्यादा sales कम profit reduce हो गया, तो इन्हें चाहिए कि अपने कुछ assets उसको dispose करें, ताकि आपके पास total assets का burden है, जो आपनी sales को effect कर रहा है, आप उसको कम करें, जब आपके इस total assets कम होंगे, जो आपको लग रहा है कि इनको reduce किया जा सकता है, और हमारी profit इससे increase हो सकता है, तो उनको हमें reduce करना पड़ेगा, तो इससे क्या होगा हमारा sales को volume होगा, जो profit हो तो वो हमारा increase हो जाएगा, तो ऐसा उन्होंने चाहिए कि ऐसा combination बनाए, या से steps बनाए जिस वज़ा से यह हमारी sales increase हो जाएगा, ठीक हो गया जी, तो students यह हमारे पास यह asset management ratio, कि हम एक firm जो है, कितनी effectively अपने business के तमाम assets को use कर सकती है, अपनी sales को बढ़ाने के लिए, ठीक है जी, जिसने हमने चार ratios को डिसकस किया, inventory turnover ratio को, inventory turnover ratio को हमने डिसकस किया, कि एक firm जो है, वो अपनी inventory को एक सार के अंदर कितनी दफ़ाव sales करती है, जितनी ज्यादा inventory turnover ratio होगी, उतने ही ज्यादा आपकी sales होगी, उतने ही ज्यादा आपका profit होगा, इसके पाद हमारे पास day sales outstanding था, day sales outstanding यह show करता है, कि हमने जो sales की है, on credit basis पे की है, क्या हमारे जो account receivables हैं, वो हमें in time payment कर देते हैं यहीं कर देते हैं, तो इसमें वो days calculate करने पड़ते हैं, कि कितने दिनों में हमारे receivables हैं, वो हमें payment करेंगे, अगर हमने 30 days का time दिया है, और वो हमें कर रहा है 46 days की, means कि हमारे customer हैं, वो financially strong नहीं हैं, वो हमें in time payment नहीं कर देते हैं, तो जिसकी वज़ा से हमारे receivable जोड़ना in time नहीं रसीब होता है, और हमारा capital जो होता है वरकि capital को reduce रहता है, इसलिए हमें चाहिए कि हम कुछ इस तरह से methods बनाएं, कुछ इस तरह से policies बनाएं, कि उन policies को adopt करें, और वो policies हमारे customers के adopt करें, कि वो हमें in time payments कर सकी, हमें ज्यादा pending ना करें, उसके बाद है fix asset turnover ratio, हमने यह चेक करना है कि जो हमारे fix assets हैं, जो machine की है equipment है, वो हमारे कितनी effectively work कर रहे हैं, कि हमारी sales में अधाफा कर रहे हैं, ठीके ठीके 3.0 है, यह 2.8 है, इसका मतलब यह था यह बिल्को नजदीग नितासर, यानि कि हम यह कह सकते हैं थे, reasonable था, कि हमारे fix asset जो है वो हमारी sales को इंडस्ट्री की average चल रहे हैं, तिकरीबन उसके बराबर है, यानि किखी चल रहे हैं, और इसके बाद हमारे वाद है total asset turnover ratio, अब जो total asset turnover ratio था, total asset turnover ratio में मैंने आपसे डिसकस किया था, कि हमने यह देखना हैं, कि हमारे business के total assets हैं, वो हमारी sales की उपर कितना effect करते हैं, कि total assets की वज़ा से हमारी sales reduce तो नहीं हो रही, क्योंकि हमने starting भी यह discuss किया था, कि अगर हमने इसमें assets management ratio पढ़नी हमने यह देखना है, कि हमारे assets की value too much high तो नहीं, too much low तो नहीं, अब अगर यहां पे देखा जाए, तो हमने देखा है, 3000 million dollar तो आपकी sales है, और 2000 million dollar आपकी assets है, तो ratio जो आ रहे हैं, लेकि इंडिस्ट्री आपकी 1.8 है, यानि इंडिस्ट्री की average है, जो उनके total assets उनको revenue दे रहे हैं, sales दे रहे हैं, वो 1.8 दे रहे हैं, लेकिन हम 1.5 ले रहे हैं, तो इसका मतलब यह है, कि हमारे assets बहुत ज्यादा हैं, जो के हमें sales में अजाफा नहीं करने रहे हैं, वो हमारी cost में आजाता है, तो इसलिए हमें कुछ ऐसे combination बनाने चाहिए, कि जैसे assets को adopt करना चाहिए, जो हमें लगता है, कि उन assets को हम dispose of करने, और इंको dispose of करने के बाद, हम अपनी sales को increase कर सकें, तो यह हमारी 4 ratios ही, जो मैंने आपसे discuss कर ली है, कि जो हमारी asset management on our ratios है, तो उमीद करते हूं आप लोगों के लेक्चर के समझ आई हो, कि जो भी question होगा आपको पूछेगा, इससे related आपने कुछ questions दीचे दिये हुए, और उसको आपने यह पढ़ना है, और उनको answer निकाला है, कि पर questions को read-up कर लेता हूं, नबर बान से लिका है, identify four ratios that are used to measure, how effectively a firm manage its assets and write out their equations. आपने की यहीं कुमने equations लिखींगे, यहीं उसका answer होगा. If one firm is growing rapidly, एक firm बहुत तेजी से rapidly increase कर रही है, and another is not or dosy नहीं कर रही, how might this distort a comparison of their inventory turnover ratio, अब हमने उसकी inventory turnover ratio को comparison करता है, जो grow कर रही है, जो grow नहीं करी, क्या reasons कि हमने बता रही है. Number three है, if you want to evaluate a firm's DSO, यानि उसकी DACE is outstanding, आपने evaluate करने हैं, with what would you compare it, उसको आपी किसके साथ compare करने हैं, यह चीज़ों को हमने response करते हैं. What potential problems might arise when comparing different firms fixed asset turnover ratio, कौन को से potential problems हो सकती हैं, जब हम different firms के fixed asset turnover ratio को आपस में comparison करते हैं. फिर एक उसे एक छोटा साथ अमेरिका दिया है, कि a firm has annual sales of 100 million dollar, 20 million of inventory and 30 million dollar of accounted civil, what is its inventory turnover ratio, आपने inventory turnover ratio calculate करनी है, what is the DSO days of 365 per year, और आपने उसके days, जो sales outstanding को calculate करना है, ठीक है तो बच्चे ये अपने question है, इसको भी solve करना है, ठीक है, और इसको अच्छे तरह के सिर्फ याद कीजेगा, इसको पढ़ियेगा, और ये questions को answers आप लाजबी कीजेगा, और अगर आपको कोई भी issue करना है, तो अपना बच्छा खेया रखेगा जी, अलाभ आप इसे करना है